अनेक जन्तुओं के विप्रित रूमी नैटिस घास का पाचन कर सकते हैं इसे सक्षम बनाने के लिए उनका पाचन तंत्र रुपान्तिरित है आईए देखे कैंसे रुमेनेंट अपना भोजन निगल लेते हैं और इसे अपने आमाशय में जमा करते हैं उनके आमाशय का ये भाग रुमेन कहलाता है रुमेन भोजन को आशिक रूप से पचाता है आशिक रूप से पचा हुआ भोजन जुगाल कहलाता है जो बाद में वापस मुख में आ जाता है और जन्तुओं द्वारा चबाया जाता है ये पूरी प्रक्रिया रोमंधन कहलाती है झाल झाल